तो दोस्तों हाजिर हैं हम एक बार फिर से आपके लिए एक और शांदर वीडियो के साथ अब दोस्तों आप लोगों ने अतरंगी चीजें तो बहुत बार देखी हूंगी लेकिन हमारी आज की इस वीडियो में पागल पंती की हदें पार है जहां इक तरफ CCTV कैमरे को देखकर चोर ने हाथ जोड़ने शुरू कर दिये तो वहीं दूसरी तरफ आफिस के अंदर होने वाले कुछ ऐसी हरकते देखने को मिली जो आपको भी इस सोचने पर मजबूर कर देंगे कि आप वाकई में भूत परयत होती है इन सब के अलावा भी हमारे इस वीडियो में बहुत कुछ ऐसा है जिसे देखने के बाद आप हैरान हो जाएंगे बस वीडियो के बिलकुल अंत तक हमारे साथ इसी तरह बने रहना सबसे पहले आप इन चोर भाई साब से मिलिए जो चुप चाप लाइन में लग जाते हैं और फिर आगे वाले बन्दे की जेब से मुबाइल फोन चूरी करके अपनी जेब में बस डालने ही वाले होते हैं तब इनकी नजर सीसी टीवी कैमरे पर बढ़ती है और ये समझ जाते हैं इनसे कांड हो चुका है तब ही तो पहले सीसी टीवी कैमरे की सामने हाथ जोडते हैं और फिर जिस बन्दे का फोन चोरी करते हैं उसे वापस कर देते हैं ये बोलकर कि आपको फोन गिर रहा था मतले में वो शक्स इने शुक्रिया भी कहता है अब इस बेचार को क्या पता कि अगर CCTV कैमरा ना होता तो जिसको वो शुक्रिया कर रही है वो अब तक इनका फोन लेकर रफुचकर हो चुका होता अब दोस्तों कुछ चोरों की अकल CCTV कैमरों को देखकर ठीक हो जाती है और कुछ के करम भुटे रहते हैं ठीक इस चोर की तरह जो जैसे ही महिला का बैग लेकर रफुचकर होने की कोशिश कर रहा था वैसे इसकी ऐसी बेंड बजी कि आज के बाद चोरी करना तो दूर चोरी के बारे में सोचे गभी नहीं क्योंकि इस जिस भायानक तरीके से एकसिडेंट हुआ है उससे ये तो कन्फॉर्म है कि एक आधी हड़ी तो जरूर इनकी टूटी होगी बाइक पर बैठ कर फून चीनने वाले चोरों को तो आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा लेकिन अब जरा आप रुमाल चीनने वाले इस चोर को देखिए जो नजाने कौन सा सूखा नशा करके आया है कि नाक पोँचने वाले रुमाल को मोबाइल समझ बैठा और फिर कैसे उस पर हात मारा आप खुद ही देख सकते हैं दोस्तों अब जरा आप रूड के बिलकुल बीचो बीच बनने वाले इस सिंक को होल को देखिए जिसका साइज इतना जादा बड़ा है कि इंसान तो छोड़िये जानवर तक इसके आज़ पास भटकना पसंद ना करे लेकिन जब दमाग में दारू चड़ जाती है तो इंसान को कुछ भी समझ में नहीं आता कि आगे गड़ा है या फिर कुछ और तबी तो जब ये जनाव फुल ओन दारू के नशे में स्कूटी चला रहे थे तो डारेक्ट इस सिंग हॉल के अंदर ही समा गए अब दोस्तों मैंचेस्टर के इस ओफिस का नजारा देख कर आपके रोंग्टे खड़े हो जाएंगे क्योंकि हम और आप साफ दिख सकते हैं कैसे यहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं है पर फिर भी ना सिर्फ दर्वाजा अपने आप बंद हुआ बलकि सामने मौजूद अलमारियां भी अपने आप खुलने लगी जिसे देख कर एक बात होता है कि यहाँ कोई ना कोई गड़बड जरूर है वरना दर्वाजा बंद होने तक तो ठीक था कि हाँ दर्वाजा हवा से बंद हो गया होगा लेकिन इस तरह से कबड़ का खुलना वाकई में बहुत डरावना है वैसे आपको क्या लगता यहाँ कोई भूत प्रेत का साया है या फिर यह सिर्फ हमारी आँखों का धोका अपना जवाब कोमेंट में बताईए यहाँ पर तो पेट्रोल पंपर काम करने वाले बंदे ने बिलकुल तैल कई मचा दिया जो कार में फ्यूल भरवाने आए इसे शक्स को बार-बार कह रहा था सिगरेट ना फियो लेकिन यह जनाब सुनने को तयारी ने थे इसलिए इसने फायर एस्ट्रिंगेशर लिया और इनकी हालत क्या करे खुद दिख लीजिए वैसे एक बात तो कहनी पड़ेगी पेट्रोल पंप दुनिया की उन जगों में से एक है जहां पर किसी भी प्रकार की शेतानी उल्टी पड़े जाती है अब जैसे कि ये लोग फ्यूल भर रहे इस बंदे को लूटने के लिए कार से आते हैं लेकिन ऐसा करते समय ये लोग भूल जाते हैं कि उसके हाथ में पेट्रोल है तब ही तो जब वो शक से इनके उपर पेट्रोल छड़कना शुरू करता है तो उनके सिट्टी बिट्टी हूम हो जाती है और ये चुप चाप उस जगह से 9-11 हो जाते है क्योंकि इने पता है कि पेट्रोल से नहाने के बाद अगर हलकी सी भी आग ने इन पकड़ लिया तो उनका डारेक्ट राम नाम सत्ते हो जाएगा अगर हर किसी के घर में इस तरह के डॉग हो तो इंसानों की जरूरत ही नहीं जहां ये दोनों डॉग दर्वाजे के पास इसलिए खड़े हैं ताकि फूट डिलिवरी वाले से डिलिवरी ले सके और जैसे ही लोग डिलिवरी लेते हैं वैसे इतने जबरदस स्टाइल से डॉग दर्वाजा बंद करता है कि सच में मज़ा आ गया नहीं नहीं हम यहां पर आपको एक्शन रिप्ले या फिर फोटो एडिटिंग नहीं दिखा रहें बलके ऐसा सच में हुआ जब एक स्टोर में बोतल जमीन पर गिरी और वोटर जैट प्रेशर की वज़े से वापस आकर अपनी जगह पर खड़ी हो गई मतलब यह साइंटिफेक्ट चीज किसी करिशमे से कम नहीं थी जिसने लोगों को सोच में डाल दिया कि आखिर बोतल जाकर अपनी जगह पर कैसे सेट हो सकती है पानी की बारिश होते हुए तो आप लोगों ने देखी है लेकिन क्या कभी आग की बारिश होते हुए देखी है अगर नहीं तो नजारा आपके सामने है आप सोच रहे होंगे ये किस तरह की प्राकृतिक घटना है असल में दोस्तों जब बिजली गिरते हुए मेटल की छट के उपर जाधम की तो बिजली से होने वाले गर्मी के वज़े से मेटल पिगल गया और फिर जैसे वो आग की बारिश की तरह जमीन पर गिरता ये खौफनाक नजारा आप खुद देखिए तो दोस्तों आज के लिए बस इतना उम्मीद है हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी अब आपका इस वीडियो के पारे में क्या कहना है कॉमेंट में बताईए और इसे तरह की वीडियो को लगातार देखते रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद